नमो नमः। संस्कृत निधि चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज के वीडियो में हम कक्षा सात के लिए निर्धारित संस्कृत पाठ्य पुस्तक संस्कृत रत्नम का अष्टादश पाठ पढ़ेंगे, जिसका शीर्षक है बुद्धिर्यस्य बलम तस्य। और आज के वीडियो में हम इस पाठ का हिंदी अनुवाद और अभ्यास कार्य दोनों देखेंगे। तो हम आगे बढ़ें, उससे पूर्व आपको बता दूँ कि यदि आप इस पुस्तक से संबंधित पिछले पाठ के वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, तो आप वहाँ जाकर उन्हें देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज का पाठ। अठारवां पाठ है बुद्धिर्यस्य बलम तस्य, अर्थात यस्य बुद्धि तस्य बलम, जिसकी बुद्धि उसका बल, अर्थात जिसके पास बुद्धि होती है वही बलशाली है। अर्थ देखते हैं इसका। पिथौरागढ़ राज्ये कश्चित् अर्जुन देव नाम राजा राज्यम करोति स्म। पिथौरागढ़ राज्य, ये एक राज्य का नाम है कि पिथौरागढ़ राज्य में कश्चित कोई अर्जुन देव नाम, अर्जुन देव नाम का राजा राज्यम करोति स्म, राज्य करोति स्म करता था। करोति वर्तमान काल की क्रिया है, किंतु जब हम इसके साथ स्म का प्रयोग कर देते हैं तो ये हमें भूतकाल का बोध कराती है। फिर से देखिए, पिथौरागढ़ राज्य में कोई अर्जुन देव नामक राजा राज्य करता था। सः अत्यन्तः उदारः दानी वीरश्चापि आसीत्। सः वह अत्यंत अत्यधिक उदार दानी, यहाँ पर देखिए दो पद, तीन पद हैं, वीरश्चापि, तो वीरः श का विसर्ग हो जाएगा, वीरः चापी में च प्लस अपि, तो च आगे आ जाएगा और वीर अपि भी आसीत था। वह अत्यधिक उदार दानी और वीर अपि भी आसीत था। तस्य राज्ये कोपि जनः दुःखितः नासीत्। तस्य उसके राज्ये राज्य में कोपि कोई भी, ये जो एस जैसा जो चिन्ह है ये अवग्रह कहलाता है। जब हम इनको अलग-अलग करेंगे, संधि विच्छेद करेंगे तो दो पद निकलेंगे, कह धन अपि, ये एस का अ हो जाएगा। तो उसके राज्य में कह कोई अपि भी जनः व्यक्ति दुखितः दुखी न आसीत नहीं था। दो पद है नासीत में, न आसीत नहीं था।
उसके राज्य में कोई भी व्यक्ति दुखी नहीं था। परंच महाराजः अर्जुन देवः स्वयं अतीव दुखम अनुभवति स्म। परंच, यहाँ पर दो पद हैं, परम च और किंतु महाराज अर्जुन देव स्वयं अतीव, दो पद हैं, म हलंत होगा, अ निकलेगा तो अतीव बनेगा। स्वयं अतीव अर्थात स्वयं खुद, अतीव बहुत अधिक, दुखम अनुभवति स्म, दुख को अनुभव कर रहे थे। कहने का अर्थ है कि वे राजा इतने अच्छे थे कि उनके राज्य में कोई भी दुखी नहीं था, अर्थात उनकी प्रजा बहुत सुखी थी, किंतु महाराज अर्जुन देव स्वयं अत्यधिक दुखी थे। अब उनके दुखी होने का कारण क्या था? यतो ही तस्य कोपि संतति नासीत। यतो ही क्योंकि, यतो ही एक साथ होता है, उसका अर्थ होता है क्योंकि, क्योंकि तस्य उनके, कोपि कोई भी, संतति संतान न आसीत नहीं थी, क्योंकि उनके कोई भी संतान नहीं थी। तो महाराज के दुख का कारण क्या था कि उनके कोई भी संतान नहीं थी। अहोरात्रम इदम एव चिंतयन यापयति स्म। अहोरात्रम, अहो अर्थात दिन, रात्रम अर्थात रात, दिन रात, इदम एव यह ही, यही, दिन रात यही, चिंतयन सोचते हुए, क्षत्रिय प्रत्यय है इसमें चिंत धातु से, तो चिंतयन सोचते हुए, यापयति स्म बिताते थे, यत की, मम मेरी, मृत्युरनंतरम, दो पद हैं, मृत्युः अनंतरम, मृत्यु के पश्चात, चतुरः चतुर, बुद्धिमान च और बुद्धिमान, कह कौन, वा अथवा, उत्तराधिकारी उत्तराधिकारी, भविष्यति होगा। अर्थात वे दिन रात यही सोचते रहते थे कि उनकी मृत्यु के पश्चात उनका उत्तराधिकारी कौन होगा, क्योंकि उनके कोई भी संतान नहीं थी। फिर से देखिए इस पंक्ति का अर्थ। अहोरात्रम दिन रात यही सोचते हुए बीतता था कि मेरी मृत्यु के पश्चात चतुर और बुद्धिमान कौन उत्तराधिकारी होगा।
एकदा तेन स्वये स्वीये राज्ये इमां घोषणाम् अकारयत्। एकदा एक बार तेन उनके द्वारा स्वीये अपने राज्ये राज्य में इमाम यह घोषणाम घोषणा अकारयत अकारयत की गई। एक बार उनके द्वारा अपने राज्य में यह घोषणा की गई यत् कि यह जो कह अपि, को अपि, कह अपि, जो कोई भी मम मेरी अर्जुन देवस्य अर्जुन देव की कृतायाम की गई परीक्षायाम उत्तीर्णो, दो पद हैं यहाँ पर देखिए, परीक्षायाम उत्तीर्णो, परीक्षा में उत्तीर्ण अर्थात पास भविष्यति होगा तम एव जन्म, वही व्यक्ति या उसी व्यक्ति को अहम मैं स्वस्य राज्यस्य, स्वस्य अपने राज्यस्य राज्य के उत्तराधिकारी रूपेण उत्तराधिकारी के रूप में चयनम करिष्यामि, चयन करूंगा। अर्थात एक बार राजा ने इन सबसे दुखी होकर एक घोषणा की कि मेरे द्वारा जो परीक्षा ली जाएगी उसमें जो कोई भी व्यक्ति उत्तीर्ण होगा, अर्थात उस परीक्षा को पास कर लेगा, उसी व्यक्ति को मैं अपने राज्य का उत्तराधिकारी चुनूंगा। फिर से देखिए इस पंक्ति का अर्थ, एक बार उनके द्वारा अपने राज्य में यह घोषणा की गई कि जो कोई भी मेरी अर्जुन देव की की गई परीक्षा में उत्तीर्ण होगा, वही या उसी व्यक्ति को मैं अपने राज्य का उत्तराधिकारी के रूप में चयन करूंगा। घोषणां श्रुत्वा राज्यस्य युव युवतयः नृपसदनं समागताः। घोषणां श्रुत्वा घोषणा को श्रुत्वा सुन करके राज्यस्य राज्य के युव युवतयः युव युवक युवतयः युवतियां नृपसदनम राजा के घर को समागताः आए। घोषणा को सुन करके राज्य के युवक और युवतियां नृपसदन राजा के सदन को समागताः आए। निर्धारिते दिने निर्धारित दिन पर राजा राजा ने मंत्रिणम आदिष्टवान मंत्री को आदेश दिया। निर्धारित दिन पर अर्थात जिस दिन के लिए घोषणा की गई थी उस दिन राजा ने मंत्री को आदिष्टवान आदेश दिया।
अब ये आदेश वही परीक्षा है जिसमें उत्तराधिकारी का चयन होगा। अस्माकं सेनायाः सर्वोन्नतः उष्ट्रः उत्थितः अस्ति तम आनय। अस्माकं सेनायाः अर्थात हमारी सेना का सर्वोन्नतः, सर्व उन्नतः, सबसे उन्नतः ऊंचा, सबसे ऊंचा उष्ट्रः ऊंट उत्थितः अस्ति, उठा हुआ है, तम आने, उसको लाओ। क्या घोषणा दी, क्या घोषणा आदेश दिया राजा ने मंत्री को कि हमारी सेना का सबसे ऊंचा, उन्नत का अर्थ होता है ऊंचा, सबसे ऊंचा उष्ट्रः ऊंट उत्थितः अस्ति उठा हुआ है, तम आने, उसको लाओ। मंत्री उष्ट्रम नीत्वा आगतवान, मंत्री ऊंट को लेकर के आया। पुनः राजा अवदत्, फिर से राजा बोले, युवकाः भवत्सु यः अस्य उष्ट्रपीठस्य उपरि एकं पादं स्थापिष्यति अपरश्च पादः भूमौ सैव मम उत्तराधिकारी भविष्यति। अब राजा ने क्या घोषणा की, परीक्षा क्या थी? युवकाः युवकों, भवत्सु आप में से, यह जो अस्य उष्ट्रपीठस्य इस ऊंट की पीठ के ऊपरी ऊपर एकम पादम एक पैर को स्थापिष्य स्थापयिष्यति रखेगा, अपरश्च पादः च अपरः, च पहले हो जाएगा और अपरः दूसरे पादः पैर को भूमौ पृथ्वी पर भूमि पर स एव वही मम उत्तराधिकारी भविष्यति, वही मेरा उत्तराधिकारी होगा। अब राजा ने ये परीक्षा रखी कि आप लोगों में से जो कोई भी इस ऊंट की पीठ के ऊपर अपना एक पैर रखेगा और दूसरा पैर भूमि पर रखेगा, वही मेरा उत्तराधिकारी होगा। एतत् श्रुत्वा असंभवम् इदं कार्यं मत्वा सर्वे अपि युवकाः परस्परं मुखं विलोक्य पराजयं मत्वा तूष्णीम् अभवन्। एतत् श्रुत्वा यह सुन करके असंभवम इदम असंभव यह कार्यं मत्वा कार्य को मत्वा मान करके सर्वे अपि सभी युवकाः युवक परस्पर आपस में मुखम विलोक्य मुँह देख करके पराजयम मत्वा पराजय को मान करके तूष्णीम अभवन, चुप हो गए। अर्थात सबको लगा कि ये तो एक असंभव कार्य है कि एक पैर ऊँट की पीठ पर रखना है और एक पैर पृथ्वी पर रखना है। तो सभी इस असंभव कार्य को सुन करके, फिर से देखिए, यह इदम कार्यम असंभवम, यह सुन करके यह कार्य असंभव मानकर सर्वे अपि सभी युवक परस्पर मुँह देख करके पराजय को मान करके तूष्णीम अर्थात चुप अभवन हो गए। तदैव तभी जनसमूहात जनसमूह से लोगों की भीड़ से नृपस्य राजा के एकेन एक अनुचर पुत्रेण, अनुचर कहते हैं सेवक को, तो राजा के एक सेवक के पुत्र द्वारा उक्तम कहा गया, यत् की अहम मैं एतत् कर्तुम शक्नोमि, कि मैं यह कर सकता हूँ। फिर से देखिए, तभी जन समूहात लोगों के समूह से, लोगों की भीड़ से राजा के एक सेवक पुत्र के द्वारा, अर्थात सेवक के पुत्र द्वारा उक्तम कहा गया कि मैं यह कार्य कर सकता हूँ या यह कर सकता हूँ। यदि भवान आज्ञापयति, यदि आप आज्ञा देते हैं तो, कि मैं ये कार्य कर सकता हूँ अगर आप मुझे आज्ञा दे तो, क्योंकि वो उनके सेवक का पुत्र था। राजा अचिंतयत, राजा ने सोचा, यत् कि राज्यस्य सर्वे युवानः इदं कार्यं कर्तुम् असमर्थाः सन्ति, तत् कार्यं मम अनुचर पुत्रः कथं वा कर्तुं शक्नोति। तो राजा ने सोचा कि राज्यस्य सर्वे, राज्य के सभी युवानः युवक इदं कार्यं कर्तुं यह कार्य करने में असमर्थाः सन्ति, असमर्थ हैं, तत्कार्यं वह कार्य मम अनुचर पुत्रः मेरा सेवक का पुत्र, मेरे सेवक का पुत्र कथम कैसे कर्तुम शक्नोति, कर सकता है। फिर से देखिए कि राजा ने सोचा कि राज्य के सभी युवक यह कार्य करने में असमर्थ हैं, तो वह कार्य मेरे सेवक का पुत्र कथम कैसे कर सकता है? तथापि राजा अज्ञापयत यत् कृत्वा दर्शय। फिर भी राजा ने अज्ञापयत अर्थात आज्ञा दी कि कृत्वा दर्शय, करके दिखाओ। अनुचर पुत्रः उष्ट्रस्य समीपं गत्वा तं ज ज ज इति वदन् भूमौ उपवेष्टुम् अभिनयं कृतवान्। अनुचर पुत्रः अर्थात सेवक के पुत्र ने ऊँट के समीपम पास गत्वा जाकर के तम उसको ज ज ज इति इस प्रकार से वदन बोलते हुए भूमौ भूमि पर उपवेष्टुम बैठने के लिए अभिनयम कृतवान, अभिनय किया। अर्थात वो जो अनुचर पुत्र था उसने उस ऊँट के पास जाकर के उसको ज ज ज इस प्रकार के स्वर से बैठने का अभिनय किया कि नीचे बैठ जाए ऊँट। फिर से देखिए, अनुचर पुत्र ने ऊँट के समीप जाकर के उसको ज ज ज इति इस प्रकार से वदन कहते हुए भूमि पर उपवेष्टुम बैठने के लिए अभिनय किया। उष्ट्रः अधः उपविष्टवान, ऊँट नीचे बैठ गया। तदा तब अनुचर पुत्रः सेवक पुत्र ने झटिति शीघ्रता से तस्य पृष्ठस्य ऊपरी उसकी पीठ के ऊपर एकम पादम निक्षिप्य एक पैर रख करके एकम पादौ भूमौ संस्थाप्य एक पैर भूमि पर रख करके स्वबुद्धि अपने बुद्धि कौशलस्य कौशल का परिचयम दत्तवान, परिचय दिया। अर्थात जैसे ही ऊँट नीचे बैठा और उस अनुचर पुत्र ने शीघ्रता से अपना एक पैर उसकी पीठ पर रख दिया और एक पैर नीचे भूमि पर रख दिया। फिर से देखिए, तब अनुचर पुत्र ने, सेवक पुत्र ने झटिति शीघ्रता से उसकी पीठ के ऊपर एक पैर रख करके एक पैर भूमि पर रखकर अपने बुद्धि कौशल का परिचय दिया। अर्जुन देवस्य दोषस्य परिज्ञानं जातम् आसीत्। अर्जुन देव के दोष का ज्ञान हो गया था। अर्थात अर्जुन देव ने जो परीक्षा दी थी उसमें क्या दोष था ये उनका ज्ञान हो गया था। यत की, अब क्या दोष था उस परीक्षा में? सह उष्ट्रम उत्थितः एव तिष्ठतु इति नादिशत।
स उन्होंने ऊंट को उत्थितः एव तिष्ठतु, उठे हुए ही अर्थात खड़े ही तिष्ठतु रखें इति न आदिशत, इस प्रकार का आदेश नहीं दिया। अर्थात उन्होंने केवल ऐसा ही कहा था कि एक पैर ऊंट की पीठ पर रखना है और एक पैर धरती पर रखना है। ऐसा नहीं कहा था कि ऊंट के खड़े खड़े ही रखना है, बैठे हुए ऊंट के ऊपर नहीं रखना है। अतः संकेतम प्राप्य उष्ट्रः भूमौ उपविष्टवान्, इसलिए संकेत को प्राप्त करके ऊंट भूमि पर बैठ गया। सर्वे अपि युवकाः अनुचरपुत्रस्य व्यावहारिक ज्ञानेन पराजितं भूत्वा स्वं स्वं गृहं गतवन्तः। सभी युवक अनुचर पुत्र के व्यावहारिक ज्ञान से पराजित होकर के स्वं स्वं अपने अपने गृहं गतवन्तः घर को चले गए। राजा अनुचर पुत्रम एव राज्यस्य उत्तराधिकारी रूपेण मनोनयं कृतवान्। राजा ने अनुचर पुत्र को ही राज्य के उत्तराधिकारी के रूप में मनोनीत कृतवान किया। अतः कथितम अस्ति, इसलिए कहा गया है budhir yasya balam tasya, अर्थात जिसके पास बुद्धि है उसी का बल है। तो ये था इस पाठ का हिंदी अनुवाद। अब देखते हैं पाठ का अभ्यास कार्य। पहला प्रश्न है, प्रश्नानाम उत्तराणि लिखत। पहला है, अर्जुन देवः कस्मिन् राज्ये राज्यं करोति? अर्जुन देवः पिथौरागढ़ राज्ये राज्यं करोति। स किमर्थं चिन्तितः आसीत्? सः चिन्तितः आसीत् यत् तस्य कोऽपि सन्ततिः नास्ति नासीत्। एतस्मात् कारणात् स चिन्तयति स्म यत् मम मृत्योः अनन्तरं कः उत्तराधिकारी भविष्यति। राजा कां घोषणाम् अकारयत्? राजा घोषणाम् अकारयत् यत् यः कोऽपि मम कृतायां परीक्षायाम् उत्तीर्णो भविष्यति तमेव जनम् अहं स्वस्य राज्यस्य उत्तराधिकारीरूपेण चयनं करिष्यामि। अगला प्रश्न है, कस्य पृष्ठस्य उपरि पादः स्थापनीयः आसीत्? तो कस्य के स्थान पर होगा उष्ट्रस्य पृष्ठस्य उपरि पादः स्थापनीयः आसीत्। अगला प्रश्न है, रिक्त स्थानानि पूरयत। ये रिक्त स्थान पाठ से ही लिए गए हैं तो इनको यहाँ लिख दिया गया है। अगला प्रश्न है, एतेषां पदानां विभक्तिं वचनं च लिखत। नीचे कुछ पद दिए गए हैं, उनके विभक्ति और वचन लिखने हैं। कश्चित प्रथमा विभक्ति एक वचन, युवतयः प्रथमा विभक्ति बहुवचन, भूमौ सप्तमी विभक्ति एक वचन, इमाम द्वितीय विभक्ति एक वचन।
अगला प्रश्न है, एतेषां पदानां लकारम पुरुषम वचनम च लिखत। नीचे कुछ पद दिए गए हैं, उनका लकार, पुरुष और वचन लिखें। पहला पद है, यापयति लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन। करिष्यामि लृट लकार उत्तम पुरुष एक वचन। स्थापयतु लोट लकार प्रथम पुरुष एक वचन। आज्ञापयति लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन। अगला प्रश्न है, अधोलिखितानां पदानां संधि विच्छेदं कुरुत। मृत्युरनन्तरम, मृत्युः अनन्तरम। उत्तराधिकारी, उत्तरधन अधिकारी। बुद्धिर्यस्य, बुद्धिधन यस्य। तो ये था इस पाठ का हिंदी अनुवाद और अभ्यास कार्य। यदि आपको पाठ से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए विषय के साथ। जय तु संस्कृतम।